खम्मा गणी साथियों, खेती किसानी यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में आप जानने वाले हैं कि एक छोटा सा छोटा किसान भी पॉली हाउस या ग्रीन हाउस कैसे लगा सकता है। तो आज के वीडियो में अपन जानकारी लेंगे सबसे पहले ग्रीन हाउस के बारे में, यानी कि ग्रीन हाउस लगाने के लिए आपको कितना खर्चा करना पड़ता है, क्या-क्या आपको खरीदना पड़ता है और कौन लगाता है इसे और कितने ज़मीन पर आपको लगाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सर जी, आज आप बताइए कि अगर एक बीघा ज़मीन में कोई ग्रीन हाउस लगाना चाहता है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? अगर उसको जैसे कि अगर गवर्नमेंट से खरीदना चाहता है तो उसके लिए क्या आवेदन करना पड़ेगा या फिर सीधा खरीद सकता है बिना आवेदन किए, कैसे क्या है?
सब्सिडी वाला ख़रीदना चाहता है गवर्नमेंट से तो उसके लिए उसे आवेदन करना, कृषि विभाग में आवेदन करना पड़ेगा और बार बार ये उन, उनके चक्कर काटने पड़ेंगे या टाइम पे सब्सिडी मिलेगी या नहीं मिलेगी।
हम्म हम्म अच्छा। हम्म हम्म
और यदि आप सीधा लगा लगाते हैं तो या यदि दो तीन साल उसमें सब्सिडी नहीं आई, वो पैसे आपके इधर हो जाएंगे।
हम्म हम्म अच्छा, तो आपका कहना ये एक मतलब आप सीधा भी लगा सकते हैं, अगर गवर्नमेंट के चक्कर नहीं काटे और सीधा लगाए तो भी लग सकता है ये।
जी हाँ। जी हाँ, सीधा भी लग सकता है।
अच्छा, अब बात करते हैं अपन के जैसे एक बीघा ज़मीन पर लगा रहे हैं तो उसके लिए कितने पाइप खरीदने पड़ेंगे? क्या लोहे के पाइप भी लगा सकते हैं या फिर जीआई का पाइप ही लगाना चाहिए? और उसके लिए नेट वगैरह कितनी क्या खरीदनी पड़ती है?
जी, यदि जो एक बीघा है, जो तेईस हज़ार स्क्वायर मीटर का, उसमें आप लगाना चाहते हो तो लगभग आपको 250 पाइप लगेंगे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और यदि आप जे आई के लगाते हैं तो भी वो सबसे बेस्ट रहेगा, लंबे टाइम चलेगा वो।
हम्म। अच्छा, लंबे टाइम चलेगा मतलब। हम्म।
और यदि सस्ते में निपटाना चाहते हैं तो आप दूसरे पाइप भी यूज़ कर सकते हैं।
अच्छा, नॉर्मल जो लोहे के पाइप है वो भी लगा सकते हैं अपन।
नॉर्मल जो लोहे के पाइप होते हैं वो भी आप लगा सकते हैं।
अच्छा, और जो नेट है वो क्या मतलब जो लोकल नेट आती है वही लगाते हैं या फिर इसके लिए कोई अलग से खास नेट आती है?
नहीं, अलग से कोई नेट नहीं आती है।
हम्म।
इसके नेट की आपको ज़रूरत होगी इक्कीस सौ स्क्वायर मीटर की, और इसके ये आती है लगभग पच्चीस से पचास रुपये तक मीटर की।
अच्छा। अच्छा, तो ये मतलब जो प्राइस है पच्चीस से पचास, ये अलग अलग क्यों है?
ये क्वालिटी के हिसाब से, जैसी क्वालिटी चाहिए उसके हिसाब से।
अच्छा, मतलब जैसी क्वालिटी चाहिए उसके हिसाब से प्राइस देनी पड़ती है।
जी,
तो अब बात कर लेते हैं अपन प्राइस की, यानी कि जो नेट और सारा जो भी है मतलब उसमें मजदूरी भी आगे सब कुछ, एक बीघा का कंप्लीट ग्रीन हाउस तैयार करने में कितना खर्च आता है?
ये आता है तीन साढ़े तीन लाख रुपए का। और यदि आप जे आई का पाइप यूज़ करते हो तो वो खर्चा आएगा चार साढ़े चार लाख रुपए का।
हम्म। हम्म। अच्छा, चार से साढ़े चार लाख का खर्चा आएगा उसमें।
हाँ,
और अब अगर मेंटेनेंस की बात कर लेते हैं तो इसमें क्या मेंटेनेंस आता है, यानी कि लगभग कितने सालों तक इसके कुछ नहीं बिगड़ता है?
लगभग पाँच से छः सालों तक इससे कुछ नहीं बिगड़ेगा। अगर उसके बाद बिगड़ेगा तो या तो नेट फट जाएगी, या अगर आप लोकल पाइप यूज़ करेंगे तो उसमें वो जंग लग जाएगा,
अच्छा। हम्म। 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 अच्छा, यानी कि लोकल पाइप यूज़ कर रहे हैं तो वो जंग लग के वो ख़त्म हो जाएगा।
वो जंग लग के ख़त्म हो जाएगा।
तो वो तो पानी के ऊपर भी डिपेंड करता है, यानी पानी कैसा है वो, यानी कि जो पानी जा रहा है वो उसमें अगर वो ज़्यादा ख़राब है पानी तो फिर वो दिक्कत जल्दी ख़राब हो जाता है।
पानी के ऊपर भी डिपेंड करता है, तो जल्द जल्दी जल्दी ख़राब होंगे।
अच्छा, एक और सवाल आ रहा है कि ये अगर हम तीन, साढ़े तीन लाख या साढ़े चार लाख का खर्चा कर लेते हैं तो वो कितने सालों में वापस हमें मिल जाता है?
जी, वो देखिए अपनी मेहनत के ऊपर है।
अच्छा।
यदि आप अच्छी मेहनत करेंगे तो लगभग दो दो तीन सालों में उसका रिकवरी हो जाएगी, और यदि आप ढिलाई देंगे तो कम से कम पाँच छः साल लगेंगे।
हम्म। अच्छा। अच्छा। यानी कि मेहनत के ऊपर है, क्या आप कितनी बार बुआई कर रहे हैं, उसमें क्या नर्सरी लगा रहे हैं या क्या कर रहे हैं, वो सब कुछ है ना।
हाँ। जी।
तो ये बताइए कि ग्रीन हाउस में कौन-कौन सी फसल बोई जाती है?
जी, ग्रीन हाउस में वो फसल बोई जाती है जो बाहर के वातावरण में नहीं होती है, जैसे कि शिमला मिर्च है, ककड़ी, खीरा ककड़ी है, और भी अनेक सारी सब्जियां होती है जो बाहर के वातावरण में सही तरीके से नहीं हो पाती है, और समय से पहले लेने के लिए हम ग्रीन हाउस का उपयोग करते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा, तो ये बाजारों में यानी कि बिना समय जो आ जाती है सब्जियां, वो यानी कि ग्रीन हाउस की ही है?
जी हाँ, अच्छी रेट लेने के लिए ग्रीन हाउस का उपयोग किया जाता है सीजन से पहले।
अच्छा, सीजन से पहले ही अपना मिल जाए। अब यदि किसान के समझ में आ जाता है और ये पूरा एक बीघे पे या फिर छोटे से छोटे लेवल पे भी अगर लगाना चाहता है तो फिर कितने दिनों में लग जाता है और इसे कौन लगाता है?
जी देखिए किसान भाइयों, आप अपने आसपास के जो जो भी ग्रीन हाउस लगाता हो उनसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, और यदि <clears throat> नहीं हो तो आप हमसे भी हेल्प ले सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसमें आप ऑर्डर देंगे उसके बाद लगभग 10 से 15 दिन में ये बनके तैयार हो जाएगा।
अच्छा, यानी कि पंद्रह दिन में तैयार हो जाता है।
जी।
तो किसान साथियों, इस जानकारी से आपको ये तो निश्चित हो गया है कि आपके पास कितनी भी ज़मीन हो, चाहे कम से कम एक हज़ार स्क्वायर फीट ज़मीन है, तो भी उस पर आप ग्रीन हाउस लगा सकते हैं, जिसका खर्च लगभग एक लाख से डेढ़ लाख के बीच में आता है। आप आराम से उसमें ग्रीन हाउस लगाइए और समय से पूर्व सब्जियां लीजिए, समय से पूर्व फसल लीजिए, गेंदा की खेती कीजिए, आप खीरा ककड़ी की खेती कीजिए, भिंडी की खेती कीजिए, समय से पूर्व लेनी है तो आप ग्रीन हाउस को अपनाइए। और जहाँ पर अपन देखते हैं कि पाला गिर जाता है, लेकिन ग्रीन ग्रीन हाउस बना हुआ है, लेकिन ग्रीन हाउस बना हुआ है तो वहाँ पर पाले की भी आशंका कम रहती है। लू लगना, जहाँ पर फसलों के ऊपर लू लग जाती है, यानी कि ज़्यादा से धूप पड़ती है और वो जल जाती है, अगर आपके पास ग्रीन हाउस बना हुआ है तो इस समस्या से भी आप बच सकते हैं। यदि आप ये ग्रीन हाउस लगवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर दिए गए हैं, उनसे संपर्क कर सकते हैं, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ नंबर मिल जाएगा, आप संपर्क कीजिए और ऑर्डर करने के बाद लगभग आपको 15 से 20 दिन में ये तैयार हो जाता है। तो वीडियो अच्छा लगा है तो अब आपका फर्ज बनता है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आपको कोई भी सुझाव हो या फिर सवाल हो तो आप हमें कमेंट करके बताएं और लाइक कर दीजिए। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आने वाले वीडियो आप सबसे पहले देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।